नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं बहुत ही बढ़िया होंगे। किसान भाइयों, यदि आप इस साल गन्ने की फसल लगाना चाहते हैं और गन्ने की फसल में सही खादों का प्रयोग करके गन्ने की फसल से बढ़िया और शानदार उत्पादन लेना चाहते हैं तो किसान भाइयों आपने एकदम सही वीडियो पर क्लिक किया है। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गन्ने की फसल से अधिक पैदावार लेने के लिए और गन्ने की फसल में बीमारी ना लगे इसके लिए हमें गन्ने की बुवाई करते समय कौन सी खादों का प्रयोग करना चाहिए और कौन कौन सी कीटनाशक और फंगिसाइड लगाने चाहिए, जिससे हमारी गन्ने की फसल का जमाव अच्छा हो, गन्ने की फसल के अंदर बीमारी ना लगे और गन्ने की फसल का फुटाव अच्छा हो, जिससे हमें आगे जाकर अपने गन्ने की फसल से बढ़िया और शानदार उत्पादन मिल सके। किसान भाइयों किसान भाइयों आपने अक्सर देखा होगा गन्ने की फसल में जो बीमारी आती है हम उन्हें तीन तरीके से कंट्रोल करते हैं। तो किसान भाइयों, हमारा ये पहला वीडियो है और पार्ट वन के नाम से ये वीडियो हमने बनाया किसान भाइयों। इसमें किसान भाइयों हम आपको बुवाई के बारे में, खाद के बारे में, फर्टिलाइजर के बारे में, दवाइयों के बारे में पूरी जानकारी देंगे। दूसरे पार्ट में किसान भाइयों हम आपको जानकारी देंगे कि आपको पहली सिंचाई पर कौन कौन सी खादें डालनी चाहिए, इसके लिए हम अलग से वीडियो आपको बना देंगे। तीसरे वीडियो में किसान भाइयों, जिसमें गन्ने की फसल में पोकाबोइन बीमारी आती है, इसमें किसान भाइयों हमारा जो गन्ना होता है उसका जो अगोला होता है वो ऊपर से सूख जाता है, इसके लिए हम पार्ट थ्री में वीडियो बनाएंगे। और किसान भाइयों, गन्ने की फसल के अंदर दो बीमारियां और आती हैं, एक तो रेड रोट की बीमारी आती है, दूसरा गन्ने के अंदर पीलापन आता है। ये बीमारी किसान भाई हमारे गन्ने की फसल में लगभग जुलाई और अगस्त के महीने में आती है। तो इन सभी को हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, इन सभी के बारे में किसान भाइयों मैं आपको समय समय पर वीडियो अपलोड कर दूंगा, अपलोड वीडियो डाल दूंगा, आप उसमें जानकारी ले सकते हैं। परंतु हम पहले बात करेंगे पार्ट वन के बारे में, अर्थात गन्ने की बुवाई के समय हमें कौन सी खादों का प्रयोग करना चाहिए किसान भाइयों। तो सबसे पहले किसान भाई हम बात कर लेते हैं कि गन्ने की फसल के अंदर जो बीमारी आती है कौन कौन सी आती है और हम गन्ने की बुवाई के समय कौन सी बीमारी को कंट्रोल कर सकते हैं। तो हमारे गन्ने की फसल में किसान भाई जो बीमारी आती है, सबसे पहली बीमारी आती है हमारे गन्ने की फसल में, जो हमारा गन्ना होता है, जो हम बीज बोते हैं, उसकी जो आंख होती है जहाँ से वो जमाव करता है गन्ना, वो गल जाती है। तो इसकी दवा किसान भाई हमें गन्ना की बुवाई के समय डालनी चाहिए। दूसरा किसान भाई, जिस समय हमारे गन्ने की फसल जम आती है, निकल आती है, तो उसमें किसान भाइयों सुंडी रह जाती है, जिसे हम गलार रोग बोलते हैं। यानी जो गन्ना होता है उसकी मैन गोब होती है वो सूख जाती है और हम उसमें कांटा हुए फटेरे का इस्तेमाल करते हैं। ये बीमारी हमारी फसल के अंदर आती है किसान भाइयों। तो किसान भाइयों, वीडियो के पार्ट वन में हम बात करेंगे गन्ने की बुवाई करते समय हमें अपने खेत की तैयारी किस प्रकार से करनी चाहिए। दूसरा किसान भाइयों, गन्ने की फसल की बुवाई के समय कौन सी खाद डालनी चाहिए और कौन सी दवाइयाँ लगानी चाहिए। तीसरा किसान भाइयों, बुवाई का सही तरीका क्या है। चौथा किसान भाइयों, गन्ने की कटिंग कैसे करनी चाहिए। और पांचवा किसान भाइयों, गन्ने की फसल में खरपतवार को नियंत्रित कैसे करना चाहिए। तो किसान भाइयों, इन सभी के बारे में मैं आज आपको पूरी जानकारी दूंगा, तो आप वीडियो को पूरा देखें, अंत तक देखें, ताकि आपको सही जानकारी प्राप्त हो सके। और जो किसान भाई चैनल पर पहली बार आए, ये वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, उनसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाली घंटी को भी दबा दें, ताकि हमारे आने वाले ऐसे ही नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। तो सबसे पहले किसान भाई हम बात कर लेते हैं खेत की तैयारी के बारे में।
तो जिस प्लॉट में आपको गन्ने की फसल लगानी है या गन्ने की बुवाई करनी है, उसकी आप हैरो से गहरी जुताई करें। और जुताई करने के बाद किसान भाइयों, आप उसमें यदि हो सके आपके पास उपलब्ध हो तो आप उसमें गोबर की सड़ी गली खाद लगभग पाँच से छः ट्रॉली प्रति एकड़ के हिसाब से ज़रूर डाल दें किसान भाइयों। इससे हमारी जो ज़मीन होती है, जो भूमि होती है, उसका जो स्वास्थ्य है वो सुधर जाता है, अर्थात उसके अंदर फर्टिलिटी या ताकत आ जाती है। दूसरा किसान भाइयों, हैरो से जुताई करने के बाद और खाद डालने के बाद में आपको अपनी ज़मीन का पलेवा कर देना अच्छे तरीके से। और पलेवा करने के बाद जिस समय आपकी ज़मीन जुताव आ जाए, उस समय आपको उसके हैरो से एक जुताई और करनी है और गहरी करनी है किसान भाइयों। हैरो से गहरी जुताई करने के बाद किसान भाइयों, आपको अपनी ज़मीन में रूटर चलाना है। रूटर भी आपको अच्छे तरीके से चलाना ताकि आपकी ज़मीन अच्छे से भुरभुरी हो जाए किसान भाइयों। उसके बाद किसान भाइयों, आपको उसमें डालना है खाद और फर्टिलाइज़र। जो सबसे अच्छी खाद किसान भाई आती है गन्ने की फसल के लिए, जिनसे गन्ने की फसल के अंदर बीमारियां कम से कम आए, गन्ने का जमाव पूरा हो और किसान भाई हमारे गन्ने की फसल में फुटाव अधिक हो सके। तो इन सभी के लिए किसान भाइयों, आपको जो अपनी गन्ने की फसल की बुआई करते समय जो खाद लेने हैं, जो फर्टिलाइजर लेने हैं, तो आप किसान भाई ले सकते हैं एनपीके या डीएपी। इसकी डोज आपको लेनी है पचास किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। दूसरा किसान भाई, इसमें आपको ऐड करना है सोयल एप्लीकेशन। इस नाम से काफ़ी खाद आती है, जैसे अमृत धारा के नाम से कैल्शियम आता है या इफ्फो की सागरिका आती है। यदि आप इफ्फो की सागरिका ले रहे हैं तो दस किलोग्राम प्रति एकड़ ले सकते हैं। यदि आप अमृत धारा कैल्शियम ले रहे हैं तो आपको पच्चीस किलोग्राम प्रति एकड़ लेना है किसान भाइयों। तीसरा किसान भाई, इसमें आपको लेना है सल्फर। सल्फर आपको अस्सी परसेंट डब्ल्यू डी जी लेना है और लगभग चार किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेना है किसान भाइयों। चौथा किसान भाई, इसमें आपको लेना है कीटनाशक। कीटनाशक आपको अच्छा लेना है ताकि आपकी फसल में नीचे से कीट न लग सके। तो इसके लिए आप ले सकते हैं थाईमिथोक्सम तीस परसेंट वाला, पाँच सौ एम एल से सात सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से। तो ये सभी खाद किसान भाई आपको बुआई के समय एक एकड़ ज़मीन में डालनी है किसान भाइयों। अब किसान भाई हम बात कर लेते हैं गन्ने की कटिंग के बारे में। तो गन्ने की जो कटिंग करनी है किसान भाई आपको, वो लगभग दो या तीन आँख का गन्ना आप काट सकते हैं, यानी जिसके अंदर दो पौधे निकल आए या तीन पौधे निकल आए, इससे ज़्यादा लंबा गन्ना ना काटे किसान भाइयों। और जो जड़ में गन्ना होता है, लगभग दो फीट गन्ना या डेढ़ फीट गन्ना आप जड़ में से छोड़ दें। अर्थात जिस गन्ने की आपको कटिंग करनी है, दो या तीन आँख का आपको गन्ना काटना है किसान भाइयों, अर्थात दो से तीन पौधे उसके अंदर निकल आए, ज़्यादा लंबा गन्ना नहीं काटना है। और जब आप उसे काटें तो आप उसे पहले फुल्स की तरफ से काटें, जड़ की तरफ से ना काटें। जड़ का जो गन्ना होता है किसान भाइयों, उसे आप लगभग डेढ़ या दो फीट छोड़ दें, क्योंकि जड़ का जो गन्ना होता है उसका जमाव बहुत ही कम होता है किसान भाइयों, इसलिए आप लगभग डेढ़ फीट गन्ना जरूर छोड़ दें। उसे किसान भाई आप कोल्हू पर डाल सकते हैं या गन्ने के प्लांट में ले जा सकते हैं। अब किसान भाई आपको गन्ने का जो करना है वो सीडी ट्रीटमेंट करना है, अर्थात बीज उपचार करना है। अब गन्ने के बीज उपचार करने के लिए किसान भाई आपको करना क्या है, आपको पहले गन्ने की कटिंग करनी है अच्छी तरीके से और गन्ने की कटिंग करने के बाद में उसकी छोटी छोटी पूली बाँध लेनी है। या किसी कट्टे में, जैसे आलू के कट्टे आते हैं जाली वाले, जो लाल वाले कट्टे होते हैं जिसे हम कोल्ड स्टोर में आलू डालते हैं, ये कट्टे लेने हैं आपको। उन कट्टों में थोड़ा थोड़ा गन्ने भरने हैं और आपको दवाई लेकर आने के किसान भाइयों, आप एमिस्टो प्राइम ले सकते हैं बायर कंपनी की, या आप सिजेंटा कंपनी का एम स्टार टॉप ले सकते हैं, या तीसरा आप अदामा कंपनी की मीराडोर ले सकते हैं। इनमें से आपको कोई सा भी एक लेना है और लगभग सौ लीटर पानी के लिए आपको सौ ग्राम ही लेना है किसान भाइयों। और एक ड्रम में आपको पानी भर लेना अच्छे तरीके से, और पानी भरने के बाद किसान भाइयों उसमें जो आपने गन्ने की कटिंग करी है उस कटिंग को डुबोना है लगभग दो चार मिनट के लिए और उसके बाद निकाल देना है। और जब आपका गन्ना पूरी तरीके से सूख जाए, एक दो घंटे से डाल दें ऐसी, जब वो सूख जाए अच्छे तरीके से, उसके बाद किसान भाई आप उसकी बुवाई कर सकते हैं। ये किसान भाई आपके गन्ने का सीड ट्रीटमेंट हो गया है। सीड ट्रीटमेंट करने के बहुत ज़्यादा फायदे होते हैं। एक तो गन्ने का जमाव अच्छा होता है, उसकी आंखें नहीं गलती हैं, फुटाव अधिक होता है और गन्ने की जो फसल होती है किसान भाई उसके अंदर रेड रोट की बीमारी कम से कम आती है, अर्थात जो गन्ने के अंदर फंगस वाली बीमारियां हैं वो बहुत कम आती हैं और हमारी पैदावार भी बढ़ जाती है किसान भाइयों। तो इस प्रकार से आप गन्ने का सीड ट्रीटमेंट या बीज उपचार कर सकते हैं किसान भाइयों। अब किसान भाई हम बात कर लेते हैं गन्ने के बुवाई करने के तरीके के बारे में। तो गन्ने की जब आपको बुवाई करनी है किसान भाइयों, आप जितनी हो सके गन्ने की बुवाई ज़्यादा लागू ना करें, क्योंकि यदि हम गन्ने की बुवाई ज़्यादा लागू कर देते हैं तो गन्ने का जमाव कम होता है और हमारे गन्ने के अंदर फुटाव भी कम से कम होता है किसान भाइयों। इसलिए आप हमेशा ध्यान रखें, जितना हो सके किसान भाइयों गन्ने की बुवाई ज़्यादा गहरी ना करें, लगभग तीन या चार इंच के हिसाब से ही गन्ने की बुवाई करें किसान भाइयों, इससे ज़्यादा ना करें। अब दूसरा तरीका किसान भाइयों, जब आप गन्ने की बुवाई करें तो उस समय पहले आपको जो खादें बताई थी मैंने, इन्हें आपको सबको अच्छे से मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद में पहले आपको खाद डालनी है। गन्ने की फसल के अंदर पहले आपको खाद डालनी है या खाद डालनी है, गन्ना नहीं डालना है, क्योंकि यदि हम पहले गन्ना डाल देंगे ऊपर से खाद डालेंगे तो खाद हमारी गन्ने की जो आँख होती है जहाँ से जमता गन्ना उस पर पहुँच जाता है, आँख को गला देता है किसान भाइयों। इसलिए आप पहले खाद डाल दें और खाद डालने के बाद में किसान भाइयों आप उसमें गन्ना डाल सकते हैं बाद में। अर्थात मेरा कहने का मतलब है कि आपको गन्ना बाद में डालना है, पहले खाद डालनी है किसान भाइयों। इससे आपके गन्ने की जो आंखें हैं वो भरपूर मात्रा में जमेंगी और खाद भी नीचे रहेगा, जिससे गन्ने का जमाव होते ही जो पौधा होता है उसे खाद की मात्रा तुरंत मिल जाएगी किसान भाइयों, और जमाव में भी नुकसान नहीं होगा। दूसरा किसान भाइयों, जब आप उस पर मिट्टी लगाएं या पाटा लगाएं तो बहुत हल्की मिट्टी लगाएं और मिट्टी को अच्छे तरीके से लगाएं ताकि हवा ना निकल सके, गन्ने का जमाव पूरी तरीके से हो सके। और जिस समय आप बुवाई करें किसान भाइयों, उस समय आपकी जो गन्ने की फसल है या जो गन्ने का खेत है उसके अंदर पर्याप्त नमी होनी चाहिए। यदि आप सूखी बुवाई कर रहे हैं, डायरेक्ट उसे पानी लगा रहे हैं, तो आप उस तरीके से भी कर सकते हैं। यदि किसान भाई आप पलेवा करके बुवाई कर रहे हैं तो आपको पर्याप्त नमी में बुवाई करनी चाहिए किसान भाइयों। तो इस प्रकार से किसान भाइयों आप गन्ने की बुवाई कर सकते हैं। अब किसान भाई हम बात करते हैं गन्ने की फसल में खरपतवार नाशक के बारे में।
तो इसके लिए किसान भाइयों, आपको जब गन्ने की बुवाई हो जाए आपकी, आपने यदि पलेवा करके बुवाई करी है तो भी लगा सकते हैं। और दूसरा, यदि आपने खुली बुवाई करी है, यानी बुवाई करने के बाद तुरंत आपने उसमें पानी लगाया है, तो भी आप खरपतवार नाशक का प्रयोग कर सकते हैं किसान भाइयों। दोनों ही तरीके में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है किसान भाइयों, यदि आपने पलेवा करके बुवाई करी है तो बुवाई करने के तुरंत बाद आपको एक लीटर लेकर आनी है पेंडामेथ्रिन तीस परसेंट ई इसको आपको लगभग डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी में अपनी जो गन्ने की फसल है उस पर स्प्रे लगा देना है किसान भाइयों। ये आपको बुवाई के चौबीस घंटे के अंदर अंदर लगाना है किसान भाइयों। दूसरा तरीका किसान भाइयों, यदि आपने अपने गन्ने की बुवाई खुली बुवाई करी है, यानी बुवाई करने के बाद आपको तुरंत पानी लगाना है, तो आप पानी लगाने से पहले पहले पेंडामेथ्रिन एक लीटर लेनी है आपको और डेढ़ सौ लीटर पानी में स्प्रे कर देना है और अपनी गन्ने की फसल में आपको पानी लगा देना है। पानी किसान भैया आपको हल्का लगाना है, ज़्यादा तकड़ा पानी नहीं लगाना है, ताकि पानी गन्ने की फसल से लगभग दो घंटे के अंदर अंदर सूख जाए, ज़्यादा टाइम पानी ना रोके। यदि ज़्यादा पानी रोकेगा किसान भाइयों तो हमारे गन्ने की फसल जो खराब हो सकती है, जमाव कम हो सकता है उसका, इसलिए आप इसका विशेष ध्यान रखें। तो इस प्रकार से किसान भैया आप गन्ने की फसल की बुआई कर सकते हैं। किसान भाइयों, इससे अगले पार्ट में हम बात करेंगे गन्ने की फसल में पहली सिंचाई के समय कौन सी खाद लगानी चाहिए जिससे हमारी गन्ने की फसल में गलार की बीमारी ना लगे या सुंडी ना लगे। तो इस प्रकार से किसान भैया आप गन्ने की फसल की बुआई कर सकते हैं, गन्ने की फसल को लगा सकते हैं और गन्ने की फसल से बढ़िया और शानदार उत्पादन ले सकते हैं किसान भाइयों। किसान भाइयों, गन्ने की फसल के लिए हम चार पार्टों में वीडियो बनाएंगे। पहला पार्ट हमने बना दिया है और दूसरा, तीसरा और चौथा पार्ट किसान भाइयों हम आपको समय से बना देंगे। यदि किसान भैया आपको किसी अन्य फसल के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं या व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप का नंबर मैंने चैनल पेज पर दे रखा है, आप वहां से ले सकते हैं, या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहां से ले सकते हैं। और फोटो डालने के बाद किसान भाइयों आप अपनी फसल के बारे में किसी भी प्रकार की जानकारी ले सकते हैं किसान भाइयों। यदि किसान भाइयों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.